Hello friends, I am Anu Sharma and this is Civil Section. Welcome you all here. Friends, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास सेवन Science का चैप्टर 15 जिसका नाम है लाइट। यानी इस चैप्टर में हम जानेंगे कि लाइट का मतलब क्या होता है। लेकिन फ्रेंड्स, इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले हम देखेंगे कि इस चैप्टर में हम कौन-कौन से टॉपिक्स कवर करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम देखेंगे लाइट का मतलब क्या है, यानी व्हाट इज़ लाइट। उसके बाद हम देखेंगे कि रियल और वर्चुअल इमेजेस क्या होती हैं और इसके बीच में हम डिफरेंस भी देखेंगे। उसके बाद हम देखेंगे मिरर क्या होता है और ये कितने टाइप के होते हैं, जिसमें हम पढ़ेंगे प्लेन मिरर के बारे में और स्फेरिकल मिरर्स के बारे में। उसके बाद हम जानेंगे कि जो कॉन्केव मिरर्स होते हैं वो कौन से होते हैं और उनके क्या-क्या यूजेस होते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि कॉन्वेक्स मिरर कौन से होते हैं और उनके क्या यूजेस हैं। उसके बाद हम जानेंगे लेंसेज क्या होते हैं और ये कौन-कौन से टाइप के होते हैं। इसके बाद देखेंगे कि जो न्यूटन्स कलर डिस्क है इसका मतलब क्या है और स्पेक्ट्रम ऑफ वाइट लाइट का मतलब क्या होता है। तो फ्रेंड्स, इस चैप्टर के अंदर हम इन सभी टॉपिक्स को वन बाय वन कवर करने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपने देखा चैप्टर का नाम है लाइट, राइट। लेकिन जब हम इस चैप्टर का नाम पढ़ते हैं तो ऑब्वियस एक क्वेश्चन आना चाहिए दिमाग के अंदर कि लाइट क्या होती है, यानी व्हाट इज लाइट। तो फ्रेंड्स, लाइट जो है एक तरीके की इनविजिबल एनर्जी है, यानी एक ऐसी एनर्जी है जिसको हम नहीं देख सकते और इसी की वजह से, यानी इसी एनर्जी की वजह से हमें सेंसेशन ऑफ विजन होता है, यानी कि हम किसी भी चीज़ को देख पाते हैं। अगर ये एनर्जी नहीं होगी तो हम कोई भी चीज़ को नहीं देख पाएँगे। सपोज करिए आप एक डार्क रूम में हैं, यानी आप एक अंधेरे कमरे में हैं, राइट। तो आपको वहाँ पर क्या नज़र आएगा? आपको वहाँ पर कुछ भी नज़र नहीं आएगा, क्योंकि कहीं से कोई भी, अ, लाइट नहीं है, कोई लाइट का बीम नहीं है, पूरे तरीके से वो रूम डार्क है, तो आपको कुछ भी नज़र नहीं आएगा। लेकिन अगर कहीं से एक बीम जो है उस रूम में लाइट की डाली जाएगी तो आपको कुछ चीज़ें वहाँ पर विजिबल हो जाएँगी, यानी आपको दिखनी स्टार्ट हो जाएँगी। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि बताओ आपको वो पर्टिकुलर चीज़ें जो उस रूम में रखी हुई हैं कैसे दिखी, तो आपको दो चीज़ों की हेल्प से वो जो, अ, चीज़ें वहाँ पर रखी हुई हैं वो दिखी होंगी। तो वो दो इंपॉर्टेंट चीज़ें कौन-कौन सी हैं? तो फ्रेंड्स, पहली तो है हमारी आईज, राइट, यानी हमारी आंखें, और जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है लाइट, यानी कि आईज अकेले सारा काम नहीं कर सकती, उन्हें देखने के लिए किसी इनविजिबल एनर्जी की ज़रूरत होती है और वो इनविजिबल एनर्जी होती है लाइट, राइट। तो बिना लाइट के हमारी आईज जो है वो कुछ भी नहीं देख सकती। तो लाइट जो है वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एनर्जी है जिसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है।
राइट। तो फ्रेंड्स हम कह सकते हैं कि अगर बल्ब लाइट दे रहा है तो एक तरीके से वो एक इनविजिबल एनर्जी दे रहा है, और वो जो इनविजिबल एनर्जी है वही क्या है, वही है लाइट, राइट। तो फ्रेंड्स अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो आता है वो ये होता है कि लाइट की हेल्प से हम कैसे किसी भी चीज़ को देख पाते हैं, यानी लाइट कैसे हमको किसी भी चीज़ को देखने में हेल्प करती है। तो फ्रेंड्स सपोज करिए एक बिल्कुल डार्क रूम है, यानी कम्प्लीटली डार्क है, और वहाँ पर एक टेबल है, राइट, उस डार्क रूम के अंदर। अब जैसे ही क्या होता है, कहीं से एक लाइट की बीम आती है और वो उस टेबल के ऊपर पड़ती है, राइट, यानी कि जैसे ही एक बीम जो है वो इस टेबल के ऊपर पड़ेगी लाइट की, ये जो टेबल है ये हमको विजिबल होनी स्टार्ट हो जाएगी, यानी हमको दिखनी शुरू हो जाएगी। अब ये कैसे पॉसिबल हो पाया? तो फ्रेंड्स क्या होता है कि जब लाइट किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर पड़ती है तो क्या होता है, कुछ पार्ट तो ये जो ऑब्जेक्ट है ये एब्जॉर्ब कर लेता है, राइट, यानी लाइट का कुछ पार्ट ये जो ऑब्जेक्ट है ये एब्जॉर्ब करता है, और फिर क्या होता है, कुछ पार्ट लाइट का क्या होता है, बाउंस बैक होके हमारी आईज में आता है, और जैसे ही हमारी आईज में वो बाउंस बैक होके लाइट आती है तो इससे क्या होता है, इससे हमारे ब्रेन में एक सेंसेशन होता है, राइट, यानी कि ये जो लाइट है ये कहाँ तक पहुंचेगी, हमारे ब्रेन तक पहुंचेगी। ब्रेन उसको एनालाइज करेगा और एनालाइज करने के बाद में वो हमको बताएगा, हमको मैसेज भेजेगा कि ये पर्टिकुलर चीज़ जो है ये टेबल है, राइट। तो फ्रेंड्स ये जो काम होता है ना ये बहुत तेज़ी से होता है, इतना तेज़ी से होता है कि हम लोग सोच भी नहीं सकते। तो हुआ क्या, जैसे ही उस टेबल के ऊपर लाइट की एक किरण पड़ती है, एक बीम पड़ती है, तुरंत क्या होता है, वो लाइट जो है वो रिफ्लेक्ट बैक होके कहाँ जाती है, बाउंस बैक होके हमारी आईज में आती है, और आईज से कहाँ जाती है, ब्रेन में जाती है। यानी ये जो लाइट है ब्रेन में जाके सेंसेशन देती है और हमारा ब्रेन उसको रिकॉग्नाइज करता है और वो हमको मैसेज भेजता है कि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एक टेबल रखी हुई है। तो इस तरीके से हम किसी भी चीज़ को इजीली देख पाते हैं। तो हमने क्या देखा कि दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसकी हेल्प से हम किसी भी पर्टिकुलर चीज़ को देख पाते हैं, और वो दो इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या हैं, वो है एक तो आइज और दूसरा है लाइट, राइट। तो इन दोनों के बिना हम किसी भी चीज़ को इजीली नहीं देख सकते। तो फ्रेंड्स I hope आपको समझ आ गया होगा कि लाइट क्या है। तो फ्रेंड्स लाइट एक इनविजिबल एनर्जी है जो क्या काम करती है, हमारे विजन को सेंसेशन देती है, जिसकी हेल्प से हम किसी भी चीज़ को देख पाते हैं, राइट। इसके अलावा फ्रेंड्स एग्जाम के अंदर एक क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा फ्रीक्वेंट पूछा जाता है और वो ये है कि रेक्टिलिनियर प्रोपगेशन ऑफ लाइट का मतलब क्या होता है। तो फ्रेंड्स इसका मतलब ये होता है कि जब भी लाइट स्ट्रेट वे में ट्रेवल करेगी, यानी सीधी सीधी चलेगी, उसी को बोलते हैं रेक्टिलिनियर प्रोपगेशन ऑफ लाइट। यानी लाइट हमेशा स्ट्रेट वे में ही ट्रेवल करती है, सीधे ही ट्रेवल करती है। तो फ्रेंड्स अगर आपने हमारे सिक्स क्लास के वीडियोस देखे होंगे तो आपको ये चीज़ पता होगी कि जो लाइट है वो ऑलवेज स्ट्रेट वे में ट्रैवल करती है। वहाँ पर एक एक्टिविटी भी हमने पढ़ी थी, उस एक्टिविटी के अंदर ये था कि सपोज करिए एक लोहे की रॉड है और यहाँ पर एक कैंडल जली हुई है, राइट, एक कैंडल है और इस लोहे की रॉड से अगर आप उस कैंडल को देखेंगे यानी उसके फ्लेम को देखेंगे तो आपको क्लियर नजर आएगा, लेकिन जैसे ही आप इस लोहे की रॉड को थोड़ा सा मोड़ देते हैं तो आपको यहाँ पर रखी हुई जो कैंडल होगी वो नहीं दिखेगी या उसका जो फ्लेम होगा वो नज़र नहीं आएगा। ये चीज़ क्या शो करती है? ये चीज़ शो करती है कि लाइट ऑलवेज स्ट्रेट वे पे ही ट्रैवल करती है, लाइट घूम कर नहीं चल सकती, राइट। तो फ्रेंड्स यही फिनोमिना जो है इसी को बोलते हैं रेक्टिलिनियर प्रोपगेशन ऑफ लाइट। तो फ्रेंड्स I hope आपको समझ आ गया होगा कि रेक्टिलिनियर प्रोपगेशन ऑफ लाइट का मतलब क्या होता है। और अब जो बहुत ही इंपॉर्टेंट नेक्स्ट टर्म है वो है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। रिफ्लेक्शन का मतलब क्या होता है? तो फ्रेंड्स क्या होता है, जब लाइट किसी भी पॉलिश्ड सरफेस के ऊपर पड़ती है ना, सपोज करिए एक पॉलिश्ड सरफेस है, राइट, और यहाँ से कोई रे आ रही है लाइट की, तो जब भी ये जो लाइट की रे आती है पॉलिश्ड सरफेस से टकरा कर ये बाउंस बैक हो जाती है, राइट। इसी फिनोमिना को बोलते हैं रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, राइट। तो फ्रेंड्स ये जो फिनोमिना है इसको आप डिटेल में बड़ी क्लासेस में पढ़ेंगे। अभी के लिए आप क्या याद रखेंगे कि जब भी कभी किसी लाइट की जो बीम है या रे है वो किसी पॉलिश्ड सरफेस से टकराती है तो वो क्या होती है, वो बाउंस बैक हो जाती है। और इसी फिनोमिना को हम क्या बोलते हैं, इसी को बोलते हैं रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, राइट। तो फ्रेंड्स I hope आपको समझ आ गया होगा कि लाइट क्या है, रेक्टिलिनियर प्रोपगेशन ऑफ लाइट क्या होता है और रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट का मतलब क्या होता है। तो फ्रेंड्स ये तीनों ही चीज़ें मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं, राइट। तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक जिसमें हम बात करेंगे रियल इमेज के बारे में और वर्चुअल इमेज के बारे में। तो फ्रेंड्स इनका मतलब क्या होता है ये आपको और अच्छे तरीके से समझ आएगा जब आप बड़ी क्लासेस की जो Science है उसको कवर करेंगे। लेकिन हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपको अभी इसका मतलब अच्छे से समझा दिया जाए कि रियल और वर्चुअल इमेज का मतलब क्या होता है। तो फ्रेंड्स अगर मैं बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में बात करूँ तो रियल इमेज वो इमेज होती है जो आपको स्क्रीन पर मिलती है, राइट। और जो स्क्रीन पर नहीं मिलती है या स्क्रीन के पीछे कोई भी इमेज बनती है तो उसको वर्चुअल इमेज कहा जाता है। तो आप थोड़ा कंफ्यूज होंगे कि यहाँ पे स्क्रीन का मतलब क्या है और कैसे किसी स्क्रीन के ऊपर कोई इमेज बन सकती है और कैसे उसके पीछे बनती है। तो फ्रेंड्स आपने देखा होगा बहुत ही सिंपल सा एग्जाम्पल जो हमारा लुकिंग ग्लास होता है, यानी जो हमारा शीशा होता है, मिरर होता है, उसमें जो इमेज बनती है वो वर्चुअल इमेज होती है। तो आपने देखा होगा कि जो लुकिंग ग्लास होता है या जिसमें हम लोग अपना फेस देखते हैं, उस मिरर के अंदर पीछे की तरफ में इमेज बनती है, यानी कि ये अगर उसकी स्क्रीन है और हम यहाँ पे खड़े होके इस मिरर में अपनी अगर इमेज देखते हैं तो वो इमेज इस स्क्रीन के ऊपर नहीं बन रही होती है, वो क्या होता है, वो उसके पीछे की साइड में बन रही होती है। तो यही जो फिनोमिना है, यानी स्क्रीन के पीछे अगर कोई इमेज बनती है तो उसी को वर्चुअल इमेज कहा जाता है। लेकिन कुछ मिरर ऐसे होते हैं जिनमें स्क्रीन के ऊपर जो है वो इमेज बनती है, जैसे कि कॉन्केव मिरर होते हैं और कॉन्वेक्स मिरर होते हैं। तो उसमें जो स्क्रीन होती है ना, इस स्क्रीन के ऊपर ही या इससे पहले कहीं पे इमेज बन जाती है, तो उसको बोलते हैं रियल इमेज, राइट। तो फ्रेंड्स I hope आपको समझ आ गया होगा कि रियल इमेज और वर्चुअल इमेज में क्या डिफरेंस है। एक बार हम इसको और अच्छे से समझ लेते हैं। तो फ्रेंड्स रियल इमेज वो इमेज होती है जो स्क्रीन पर दिखाई देती है, जो स्क्रीन पर मिलती है, राइट। और जो वर्चुअल इमेज होती है वो आपको स्क्रीन पर नहीं दिखती। जैसे कि लुकिंग ग्लास जो है, इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है वर्चुअल इमेज का, क्योंकि जो लुकिंग ग्लास होता है उसमें स्क्रीन पर इमेज ना बनके स्क्रीन के पीछे बनती है। और जो कॉन्वेक्स मिरर है या कॉन्केव मिरर है उसमें क्या होता है, स्क्रीन से पहले या स्क्रीन के ऊपर ही इमेज बनती है, तो उसको रियल इमेज कहा जाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स रियल इमेज जो होती है वो ऑलवेज इन्वर्टेड होती है। इन्वर्टेड का मतलब क्या है, सपोज करिए ये एक स्क्रीन है, यानी ये कोई कॉन्वेक्स या कॉन्केव मिरर है। अभी ये क्या होते हैं कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर, ये हम आने वाली स्लाइड्स में पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल के लिए आप याद रखिए कि सपोज करिए कोई एक स्फेरिकल मिरर है, राइट। अब यहाँ पे आपने कोई ऑब्जेक्ट रखा, सपोज करिए आपने यहाँ पे कोई पेन रखा, राइट, और आपको देखना है कि इस पेन की जो इमेज बनेगी इस मिरर में वो कैसी बनेगी। तो आप देखेंगे कि डिस्टेंस के आधार पे, यानी कितनी दूरी पर ये रखा हुआ है ऑब्जेक्ट, उसके आधार पर ही ये जो इसकी इमेज बनेगी ना इस पेन की या कोई भी ऑब्जेक्ट यहाँ पर है, उसकी लेंथ क्या होगी, वो सारे के सारी चीज़ें डिसाइड करेगा ये डिस्टेंस, राइट। लेकिन हमेशा एक चीज़ देखने को मिलेगी कि रियल इमेज ऑलवेज इन्वर्टेड होती है, यानी कि उल्टी होती है। अगर ऑब्जेक्ट ऐसे रखा हुआ है तो उसकी इमेज हमेशा ऐसे बनेगी, राइट। तो इसी फिनोमिना को बोलते हैं इन्वर्जन। तो friends real image always inverted होती है। इसके अलावा जो वर्चुअल इमेज होती है वो ऑलवेज लेटरली इन्वर्टेड होती है। लेटरल इन्वर्जन का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि जो लुकिंग ग्लास होता है उसमें अगर आप अपना लेफ्ट हैंड शो करते हैं तो वो मिरर के अंदर राइट दिखता है, और अगर आप उसमें राइट हैंड शो करते हैं तो मिरर में वो लेफ्ट दिखता है, राइट। तो इसी फिनोमेना को क्या बोलते हैं, इसी को बोलते हैं लेटरल इन्वर्जन। तो वर्चुअल इमेज हमेशा कैसी होती है, लेटरली इन्वर्टेड होती है, राइट। तो फ्रेंड्स ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में तो हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है।
कि डिफरेंस क्या होता है रियल और वर्चुअल इमेज में। तो फ्रेंड्स I hope आपको इसका मतलब समझ आ गया होगा। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक जिसमें हम बात करेंगे मिरर्स के बारे में। तो फ्रेंड्स जैसे कि अभी हमने देखा कि जो मिरर होता है वो दो टाइप का होता है, लेकिन मिरर होता क्या है, यानी what is mirror. तो फ्रेंड्स कोई भी स्मूथ पॉलिश्ड सरफेस अगर होगा ना, लाइक स्मूथ सा सरफेस है और वो पॉलिश्ड है, राइट, तो वो हर एक चीज़, वो हर एक सरफेस जो है वो एज अ मिरर ही वर्क करता है, वो हर एक चीज़ मिरर ही है। और जो हम बोलते हैं ना कि जो हमारे घरों में हम लोग मिरर यूज़ करते हैं वो मिरर है, एक्चुअली वो मिरर नहीं है, वो लुकिंग ग्लास है। और वो जो लुकिंग ग्लास है वो एक मिरर का एग्जाम्पल है, क्योंकि लुकिंग ग्लास जो होता है उसका जो सरफेस है बहुत ज़्यादा स्मूथ होता है और बहुत ज़्यादा शाइनिंग सरफेस उसका होता है, जिससे क्या होता है कि जो लाइट है वो तुरंत ही बाउंस बैक हो जाती है, यानी उसके ऊपर रिफ्लेक्शन अच्छा आता है। तो ऐसा कोई भी स्मूथ और शाइनिंग सरफेस जिसके ऊपर रिफ्लेक्शन हो जाता है तो उस पर्टिकुलर सरफेस को मिरर कहा जाता है, राइट। तो फ्रेंड्स I hope आपको मिरर का मतलब समझ आ गया होगा कि कोई भी स्मूथ पॉलिश सरफेस जो ज़्यादातर लाइट इसके ऊपर पड़ती है उसको वो बाउंस बैक कर देता है, उसी पर्टिकुलर पॉलिश्ड सरफेस को, उसी स्मूथ पॉलिश सरफेस को मिरर कहा जाता है। तो फ्रेंड्स आगे से आप याद रखेंगे कि जो हमारे घरों में हम मिरर यूज़ करते हैं एक्चुअली वो मिरर नहीं है, वो मिरर का एग्जाम्पल है, वो लुकिंग ग्लास होता है, क्योंकि ये हाईली पॉलिश्ड सरफेस होता है, राइट। और ये क्या करता है, ये एज अ मिरर वर्क करता है, राइट। इसके अलावा कोई भी पॉलिश्ड मेटल होता है, कोई भी पॉलिश्ड फर्नीचर होता है, तो आपने देखा होगा उस पर आप अपनी इमेज इजीली देख पाते हो। होता है ना कि अगर कोई भी बिल्कुल पॉलिश्ड मेटल होता है, एकदम न्यू कोई भी प्लेट वगैरह घर में आती है, तो आप देख सकते हो उसके अंदर कि आप अपनी इमेज इजीली देख पाते हो। तो वो चीज़ क्या है, वो एज अ मिरर वर्क कर रहा होता है वो मेटल जो है, तो वो क्या है, वो मिरर का एग्जाम्पल है, राइट। इसके अलावा फ्रेंड्स मिरर कितने टाइप का होता है, तो फ्रेंड्स मिरर दो टाइप के होते हैं, एक होता है प्लेन मिरर और एक होता है स्फेरिकल मिरर। प्लेन मिरर तो वही चीज़ जो बिल्कुल प्लेन होता है, जो लुकिंग ग्लास वगैरह हमारे घरों में होते हैं, वो प्लेन मिरर का एग्जाम्पल है। तो प्लेन मिरर में क्या होता है, प्लेन मिरर के अंदर फ्लैट सरफेस होता है और वो क्या काम करता है, वो वर्चुअल इमेज बनाता है। इरेक्ट यानी जितना साइज उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट का है उतनी ही उसकी इमेज बनती है और वर्चुअल इमेज बनती है, यानी कि स्क्रीन के पीछे वो इमेज बनती है, राइट। तो ये क्या है, ये प्लेन मिरर का एक कैरेक्टरिस्टिक है। तो फ्रेंड्स I hope आपको समझ आ गया होगा प्लेन मिरर क्या है। एक बार फिर से देख लेते हैं कि प्लेन मिरर क्या है। तो फ्रेंड्स प्लेन मिरर में क्या होता है, ये एक फ्लैट सरफेस होता है, राइट। ये सपोज करिए एक फ्लैट सरफेस है, पीछे से पॉलिश्ड है। इसके अलावा अगर इस पे कोई भी बीम पड़ेगी लाइट की, यानी कोई भी इंसिडेंट रे आएगी, वो क्या हो जाएगा, बाउंस बैक हो जाएगी। तो यहाँ पे रिफ्लेक्शन भी बहुत ज़्यादा हो जाता है। इसके अलावा जो पॉलिश्ड सरफेस होता है ना, यानी ये जो प्लेन मिरर होता है, इसमें क्या होता है, इसमें इमेज कैसी बनती है? पहले तो इमेज का मतलब क्या है? सपोज़ करिए यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट रखा है, सपोज़ करिए यहाँ पे पेन रखा हुआ है, राइट, मिरर के सामने, तो इसकी जो इमेज बनेगी वो कहाँ बनेगी? वो पीछे की तरफ़ बनेगी, राइट। तो ये जो इमेज होती है जो स्क्रीन के पीछे बनती है ना, इसी को हम लोग वर्चुअल इमेज कहते हैं। और इसके अलावा इरेक्ट इमेज बनाता है। इरेक्ट का मतलब क्या है कि जितना पेन का साइज़ है और जितना डिस्टेंस पर वो है, उतना ही डिस्टेंस आपको यहाँ पे स्क्रीन के पीछे दिखेगा और उतना ही साइज़ में वो आपको इमेज जो है वो दिखेगी जितने पेन का साइज़ होगा, राइट। तो इसी को इरेक्ट कहा जाता है। और इसके अलावा इसका एक और फिनोमिना होता है, वो है लेटरल इन्वर्जन, यानी कि अगर आप प्लेन मिरर के सामने अपना लेफ़्ट हैंड शो करेंगे तो वो आपको राइट दिखेगा और अगर आप राइट हैंड शो करेंगे तो वो आपको लेफ़्ट दिखेगा। तो इसी फिनोमिना को हम लोग बोलते हैं लेटरल इन्वर्जन, राइट। तो फ्रेंड्स ये कुछ प्लेन मिरर के कैरेक्टरिस्टिक्स थे जो एग्जाम में फ्रीक्वेंट पूछे जाते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स स्फेरिकल मिरर कौन से होते हैं? तो फ्रेंड्स स्फेरिकल मिरर वो मिरर होते हैं जो स्फेयर का पार्ट होते हैं, यानी कि किसी सर्कुलर मिरर का या सर्कुलर बॉडी का पार्ट होते हैं, ऐसे मिरर को हम लोग बोलते हैं स्फेरिकल मिरर। तो अगर ये एक स्फेयर है और इसको अगर हम लोग डिवाइड करेंगे तो इससे दो स्फेयर हमको मिल जाते हैं, यानी स्फेयर का पार्ट ही बन जाते हैं, इसीलिए इन मिरर्स को स्फेरिकल मिरर कहा जाता है। तो फ्रेंड्स स्फेरिकल मिरर्स जो होते हैं ये दो टाइप के होते हैं, एक होता है कॉन्केव मिरर और एक होता है कॉन्वेक्स मिरर। अब ये कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर ये चीज़ें क्या हैं, इसको अभी हम देखते हैं हमारे नेक्स्ट स्लाइड के अंदर, जिसमें हम बात करेंगे स्पेसिफिक कॉन्केव मिरर के बारे में और कॉन्वेक्स मिरर के बारे में। तो फ्रेंड्स कॉन्केव मिरर जो होता है, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, इसमें एक केव बनी होती है। केव मतलब गुफा जैसा इसका स्ट्रक्चर होता है। तो सपोज करिए अगर ये एक स्फेयर है, राइट, ये एक स्फेयर है और इसको अगर हम दो पार्ट में कैटेगराइज कर देते हैं, दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, तो यहाँ से दो स्फेयर बन गए, एक स्फेयर ये बन गया और एक स्फेयर आपका ये बन गया, राइट। तो फ्रेंड्स कॉन्केव कौन सा होता है? इस स्फेरिकल मिरर में अगर हम पीछे से इसके ऊपर पॉलिश कर देंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे क्या बन गया, ये एक केव बन गई, राइट, यानी जो पीछे से बिल्कुल कवर्ड है और यहाँ से ये खुली हुई है, तो ये क्या बन गया, ये केव बन गया। तो ऐसी शेप जिसकी होती है, ऐसे मिरर को बोलते हैं कॉन्केव मिरर, राइट। और कॉन्वेक्स इसका जस्ट ऑपोजिट है, जो स्फेरिकल मिरर का दूसरा पार्ट होता है, अगर हम उसके इनर पार्ट को पॉलिश कर देते हैं तो उसी को हम लोग बोलते हैं कॉन्केव मिरर, राइट। तो फ्रेंड्स ऐसे स्फेरिकल मिरर जिसका इनर सरफेस जो है वो पॉलिश्ड हो, उसको बोला जाता है कॉन्वेक्स मिरर, और जिसका आउटर सरफेस पॉलिश्ड हो उसको बोलते हैं कॉन्केव मिरर, राइट। तो फ्रेंड्स ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
ये आपका बिल्कुल बेस है, फाउंडेशन है, जो आगे आपको एट्थ क्लास में और जो टेंथ की Science होगी यानी फिजिक्स जो होगी उसमें आपको पढ़ने को मिलेगा और डिटेल में पढ़ने मिलेगा। तो अभी आपको अपना बेस स्ट्रॉन्ग करना है, राइट। इसके अलावा फ्रेंड्स एक क्वेश्चन एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, वो है यूजेस, कि जो कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर होते हैं इनके यूजेस क्या हैं। तो फ्रेंड्स कॉन्केव मिरर क्या काम करता है, किसी भी चीज़ को एनलार्ज करके दिखाता है, यानी कि बड़ा करके दिखाता है। तो अब यहाँ से आप खुद समझ सकते हैं कि इसके यूजेस क्या-क्या हो सकते हैं। जैसे कि इस मिरर को एज अ शेविंग मिरर या मेकअप मिरर भी यूज़ किया जाता है। इससे क्या होता है कि आप जो भी इमेज देखना चाहते हैं उसकी इमेज बड़ी होके आपको दिखेगी, इसीलिए कॉन्केव मिरर को यूज़ किया जाता है। इसके अलावा जो कार के हेडलाइट्स होते हैं या फिर जो लाइट हाउसेज होते हैं या फिर जो टॉर्चेज होती हैं, उसमें जो मिरर यूज़ होता है वो भी कॉन्केव मिरर होता है। कॉन्केव क्या काम करता है, लाइट को पूरा डिस्पर्स करने में हेल्प करता है, यानी लाइट को पूरा फैलाने में हेल्प करता है। तो जैसे अगर एक टॉर्च है तो वो टॉर्च जो होगी उसकी जो लाइट है वो बहुत दूर तक जाती है, वो जाती है because of concave mirror, right. इसके अलावा फ्रेंड्स जो डॉक्टर्स के हेड मिरर होते हैं उसमें भी कॉन्केव मिरर का ही यूज़ किया जाता है, राइट, क्योंकि ये जो हेड मिरर होते हैं ये किसी भी ऑब्जेक्ट को एनलार्ज करके दिखाते हैं, यानी उसकी इमेज को एनलार्ज करके दिखाते हैं। इसी से डेंटिस्ट वगैरह जो होते हैं ना उनको थोड़ी हेल्प मिल जाती है कि वो जो टीथ होते हैं उनकी बड़ी सी इमेज दिखेगी तो इजीली वो रिकॉग्नाइज कर पाएँगे कि उस टीथ के अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो डॉक्टर्स के जो हेड मिरर होते हैं उसमें भी कॉन्केव मिरर का ही यूज़ किया जाता है। इसके अलावा कॉन्केव मिरर का इस्तेमाल सोलर कुकर के अंदर रेडिएशंस यानी जो हीट रेडिएशंस होती हैं उनको कलेक्ट करने के लिए भी किया जाता है। यानी कि ये जो कॉन्केव मिरर होते हैं ये सारी की सारी जो हीट रेडिएशंस हैं यानी जो सनलाइट पूरी की पूरी पड़ती है वो जो पूरी फैली हुई होती है ना उसको ये इकट्ठा कर देते हैं, यानी एक जगह पे कलेक्ट कर देते हैं। तो ये इसीलिए जो सोलर कुकर होते हैं ना उसमें भी इनका इस्तेमाल किया जाता है। तो ये सारे जो यूजेस हैं कॉन्केव मिरर के यूजेस हैं और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है एग्जाम के अंदर, राइट। अब हम देखते हैं कि कॉन्वेक्स मिरर जो होता है इसके क्या-क्या यूजेस होते हैं। तो फ्रेंड्स ये जो कॉन्वेक्स मिरर होते हैं ना ये चीज़ों को छोटा करके दिखाते हैं, उनकी डिमिनिश्ड इमेज दिखाते हैं। यानी कि आपने देखा होगा जो व्हीकल्स होते हैं उनके जो साइड मिरर्स होते हैं ना उसमें आप देखेंगे कि जो पीछे का पूरा व्यू होता है ना वो पूरा इस मिरर के अंदर कैप्चर हो जाता है। वो पूरा दिखता है कि पीछे कौन-कौन सी कार आ रही है या कौन सा व्हीकल है या कुछ भी चीज़ आपके पीछे की तरफ होगी तो वो इस मिरर में बिल्कुल क्लियर दिखती है। क्योंकि कॉन्वेक्स मिरर क्या काम करता है कि कॉन्वेक्स मिरर जितनी भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं उनको डिमिनिश्ड फॉर्म में दिखाता है, यानी छोटा करके दिखाता है, राइट।
इसीलिए इसको as a side mirror vehicles में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा जो स्ट्रीट लैम्प्स होती हैं उसमें एज अ रिफ्लेक्टर भी इनको यूज़ किया जाता है। इसके अलावा जो कॉन्वेक्स मिरर हैं इनको विजिलेंस मिरर की तरह इस्तेमाल किया जाता है डिपार्टमेंटल स्टोर्स में, या जो बड़े-बड़े शॉप्स होते हैं या एंटी शॉप लिफ्टिंग डिवाइसेस होते हैं उन जगहों पे कॉन्वेक्स मिरर का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है। तो फ्रेंड्स I hope आपको समझ आ गया होगा कि जो स्फेरिकल मिरर्स होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं और इनके क्या-क्या यूजेस हैं, राइट। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक जिसमें हम बात करेंगे लेंसेज के बारे में कि ये लेंसेज क्या होते हैं। तो फ्रेंड्स लेंसेज जो है वो ट्रांसपेरेंट मटेरियल से मिलके बने होते हैं जिनके सरफेसेस जो हैं वो कर्व्ड होते हैं और पॉलिश्ड होते हैं, यानी कि कर्व सरफेसेस होंगे। अब ये कर्व कैसा भी हो सकता है, ये कर्व ऐसा भी हो सकता है, ये कर्व ऐसा भी हो सकता है, राइट। और ये जो सरफेसेस होते हैं ये हाईली पॉलिश्ड होते हैं, तो इन्हीं को बोला जाता है लेंस, राइट। अब ये सरफेसेस जो हैं ये कर्व्ड शेप में भी हो सकते हैं, सिलेंड्रिकल शेप में भी हो सकते हैं। इसके अलावा अगर हम इनके एग्जाम्पल देखना चाहें कि लेंसेज का कहाँ कहाँ यूज़ होता है, तो जो आपने मैग्नीफाइंग ग्लास देखे होंगे ना, जो मैग्नीफाइंग ग्लास होते हैं वो किसी भी इमेज को, किसी भी चीज़ को बहुत ज़्यादा एनलार्ज करके दिखाते हैं, यानी कि बड़ा करके दिखाते हैं, राइट। तो मैग्नीफाइंग ग्लास में लेंसेज का इस्तेमाल होता है। इसके अलावा जो स्पेक्टिकल्स यानी चश्मे वगैरह जो होते हैं आँखों के, उसमें भी लेंसेज का ही इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा जो माइक्रोस्कोप होते हैं, कैमरा, प्रोजेक्टर्स, टेलीस्कोप्स, ये सारे के सारे इंस्ट्रूमेंट जो होते हैं इनमें भी लेंसेज का ही इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स लेंसेज जो हैं ये दो टाइप के होते हैं, एक होता है कॉन्वेक्स लेंस और एक होता है कॉन्केव लेंस, राइट। अब ये क्या चीज़ें हैं, कॉन्वेक्स लेंस क्या है, कॉन्केव लेंस क्या है, इसके क्या यूजेस हैं, इसको हम पढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट स्लाइड में। तो फ्रेंड्स कॉन्वेक्स लेंस और कॉन्केव लेंस क्या होते हैं, तो ये थोड़ा सा ऑपोजिट होगा। कॉन्वेक्स लेंस जो होते हैं ये मिडल से तो थिक होते हैं, लेकिन इनके जो एजेस होते हैं वो थिन होते हैं, राइट। और जो कॉन्केव लेंस हैं वो बिल्कुल ऑपोजिट होते हैं, वो क्या होते हैं, वो थिनर इन द मिडल, यानी कि मिडल से वो थिन होते हैं और जो एजेस होते हैं वहाँ से ये थिक होते हैं, राइट। अगर इनकी इमेज पूछी जाती है एग्जाम में कि ये दिखते कैसे हैं, तो आप कैसे बताएँगे कि जो कॉन्वेक्स लेंसेज हैं वो मिडल से तो थिक होते हैं, यानी कि कुछ ये शेप होती है, यानी मिडल से तो देखो यहाँ पे ये थिक है, यहाँ से थिक फॉर्म में है, लेकिन इनके जो एजेस हैं वो क्या है, वो थिन है, राइट। तो ऐसे जो लेंसेज होते हैं उनको बोलते हैं कॉन्वेक्स लेंस, और जो कॉन्केव लेंस होते हैं ये ऑपोजिट होते हैं, यानी ये मिडल से थिनर होते हैं, कुछ इस तरीके से ये मिडल से थिनर होते हैं और जो इनके एजेस होते हैं ये थिक होते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मिड से कैसे हैं, ये थिन है, और इनके जो एजेस हैं वो कैसे हैं, वो थिक हैं। तो कॉन्वेक्स लेंस की शेप कुछ ये शेप होती है और जो कॉन्केव लेंस होते हैं उनकी शेप कुछ ये होती है, राइट।
तो फ्रेंड्स I hope आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी कि जो कॉन्वेक्स लेंस है और कॉन्केव लेंस है वो कैसे दिखते हैं। अब हम देखते हैं कि इनसे कैसी इमेज बनती है और इनके क्या क्या यूजेस होते हैं। तो फ्रेंड्स ये जो कॉन्वेक्स लेंस होते हैं ना, अगर इसको किसी भी ऑब्जेक्ट के पास में लेके आया जाए, यानी क्लोज में लेके आया जाए तो ये कैसे इमेज फॉर्म करते हैं? ये वर्चुअल इरेक्ट और मैग्नीफाइंग इमेज जो है वो फॉर्म करते हैं। कहने का मतलब क्या है? वर्चुअल का मतलब क्या है? ऐसी इमेज जो स्क्रीन के पीछे बने, उसको बोलते हैं वर्चुअल इमेज। इरेक्ट मतलब जैसा वो प्रोडक्ट है, जैसा ऑब्जेक्ट है, बिल्कुल वैसा ही वो इसके अंदर अपनी इमेज में दिखेगा, उतना ही डिस्टेंस दिखेगा, उतना ही साइज़ दिखेगा, उसको बोलते हैं इरेक्ट। और मैग्नीफाइंग का मतलब क्या होता है कि जो इमेज होगी वो काफ़ी ज़्यादा बड़ी होगी, राइट। तो कुछ इस टाइप की इमेज बनती है कॉन्वेक्स लेंस से। इसके अलावा अगर इन लेंसेज को थोड़ा सा दूर लेके जाया जाए तो उस टाइम पर इमेज कैसी बनेगी? उस टाइम पर इमेज रियल बनेगी और इन्वर्टेड इमेज बनेगी। कहने का मतलब क्या है? रियल इमेज का मतलब होता है जो इमेज स्क्रीन से पहले बन जाए या स्क्रीन के ऊपर बने, उसको बोलते हैं रियल इमेज। और इन्वर्टेड मतलब होता है जैसे अगर ऑब्जेक्ट सीधा रखा है तो उसकी जो इमेज बनेगी वो उल्टी बनेगी, इसको बोलते हैं इन्वर्टेड। तो याद रखिएगा कि अगर कॉन्वेक्स लेंसेज को पास लेके आया जाए तो उस टाइम पे वर्चुअल, इरेक्ट और मैग्नीफाइंग इमेज बनती है। अगर उसको दूर लेके जाया जाए तो उस टाइम पे रियल और इन्वर्टेड इमेज बनती है, राइट। इसके अलावा जो इमेज है वो दोनों तरीके की हो सकती है, वो मैग्नीफाइड भी हो सकती है और वो डिमिनिश्ड भी हो सकती है, यानी छोटी भी हो सकती है। डिपेंड करता है कि लेंस से ऑब्जेक्ट की दूरी कितनी है, उसका डिस्टेंस कितना है, इस चीज पर डिपेंड करता है कि इमेज का साइज कैसा होगा, राइट। इसके अलावा फ्रेंड्स जो कॉन्केव लेंसेज होते हैं, अगर इसको ऑब्जेक्ट के पास में लेके आया जाए, यानी कि जो ऑब्जेक्ट है उसके बिल्कुल क्लोज लेके आया जाए, तो उस टाइम पर ये वर्चुअल, इरेक्ट और डिमिनिश्ड इमेज बनाता है। तो आप देख सकते हैं डिफरेंस दोनों के बीच में कि यहाँ पर वर्चुअल, इरेक्ट दोनों का सेम है, लेकिन कॉन्वेक्स में मैग्नीफाइड इमेज थी, लेकिन कॉन्केव के अंदर डिमिनिश्ड इमेज बनती है। और अगर कॉन्केव लेंसेज को ऑब्जेक्ट से दूर लेके जाया जाए तो उस टाइम पर इमेज कैसे बनती है? वर्चुअल, इरेक्ट और डिमिनिश्ड इमेज बनती है हर एक पोजीशन पर, चाहे आप पास में रखें डिस्टेंस यानी बहुत दूर भी रखें या डिस्टेंस कम भी रखें, तब भी जो इमेज है वर्चुअल, इरेक्ट और डिमिनिश्ड ही बनेगी। तो फ्रेंड्स ये डिफरेंस है कॉन्वेक्स लेंस और कॉन्केव लेंस के बीच में, और I hope आपको ये चीज़ बहुत अच्छे से समझ आ गई होगी, राइट। अब हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक, जिसमें हम बात करेंगे न्यूटन के कलर डिस्क के बारे में। तो फ्रेंड्स ये डिस्क क्या है? जैसे आपने देखा होगा एक सीडी होती है ना, जो कॉम्पैक्ट डिस्क होती है, बिल्कुल वही चीज़ यहाँ पे बात की गई है। तो न्यूटन ने एक स्पेशल डिस्क तैयार की थी, एक स्पेशल डिस्क को डिवाइस किया था, जिसको बोला जाता है न्यूटन्स कलर डिस्क। इसमें क्या था इसमें डिफरेंट डिफरेंट कलर्स को शो किया गया था कि कैसे उन सब के अंदर, यानी कैसे उन सब कलर्स को मिक्स किया जाता है, कैसे उनके अंदर वो क्वालिटी है कि वो मिक्स हो जाते हैं एक साथ, राइट। तो इसके लिए उसने, यानी इसी चीज़ को डिमॉन्स्ट्रेट करने के लिए उसने ये जो रोटेटिंग डिस्क होती है उसको इस्तेमाल किया था। तो फ्रेंड्स, आपने देखा होगा कि जो सीडी होती है ना, उसको अगर आप ऐसे ही स्टिल रखेंगे, कांस्टेंट रखेंगे, तो आप उसमें मल्टीपल कलर देख सकते हैं, राइट। लेकिन जैसे ही उसको बहुत तेज़ी से रोटेट किया जाएगा ना, लाइक ये जो डिस्क है इसमें से आप एक धागा या कोई थ्रेड करके निकालें, राइट, और इस थ्रेड को ऐसे बार बार सर्कल करें, घुमाएँ और फिर एक साथ छोड़ दें, तो ये जो डिस्क है बड़ी तेज़ से मूव करेगी। और जब ये बहुत तेज़ से मूव करेगी ना, तब आप देखेंगे कि सारे के सारे कलर्स जितने भी इस डिस्क के अंदर कलर होते हैं वो सब मिक्स हो जाते हैं और उससे सिर्फ एक कलर बनता है। वो कलर कौन सा होता है? वो वाइट कलर होता है। इसको आप घर में नॉर्मली भी एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। आप एक कार्डबोर्ड लें और उस कार्डबोर्ड के ऊपर सेवन कलर्स रखें, यानी सेवन कलर से उसको कलर करें। वो सेवन कलर्स कौन से होने चाहिए? वो सेवन कलर्स वही कलर होने चाहिए जो एक रेनबो के अंदर होते हैं, राइट। अब क्या करें, आप इसके अंदर से एक थ्रेड निकालें, इस तरह, इस तरीके से एक थ्रेड निकालें और इसको अच्छे से रोल करें, यानी इसको घुमाएं। और आप जैसे ही इसको छोड़ेंगे ना, लूज छोड़ेंगे इन धागों को, तो ये बहुत तेज रोटेट करता है। और जब ये रोटेट करेगा तो आप देखेंगे ये सेवन कलर्स जो हैं ये एक साथ इकट्ठे हो जाते हैं, मिक्स हो जाते हैं और ये आपको सिर्फ एक ही कलर दिखाते हैं और वो कलर होता है वाइट कलर, राइट। इसी को न्यूटन्स कलर डिस्क कहा जाता है और यहीं से एक न्यू कॉन्सेप्ट निकल के आता है और वो न्यू कॉन्सेप्ट क्या है, वो है स्पेक्ट्रम ऑफ वाइट लाइट। तो फ्रेंड्स, तो जो सनलाइट होती है ना, वो एक्चुअली वाइट कलर की हमें दिखती है, लेकिन वो एक्चुअली वाइट होती नहीं है, उसमें सेवन कलर्स होते हैं। और जब इन सेवन कलर्स को स्प्लिट किया जाता है इस वाइट लाइट से, उसी को स्पेक्ट्रम ऑफ वाइट लाइट कहा जाता है। कहने का मतलब ये है, जब आपने रेनबो देखा होगा तो रेनबो में क्या होता है, उसमें सेवन कलर्स बनते हैं, राइट। वो सेवन कलर्स फ्रेंड कौन कौन से होते हैं, वो होता है विबग्योर। विबग्योर मतलब violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, उसी को कहा जाता है विबग्योर, राइट। और फ्रेंड्स एक और बात कि बेशक से हम इस विबग्योर को स्टार्ट we से कर रहे हैं, लेकिन जब भी आप रेनबो देखेंगे तो कलर पहले उसके अंदर रेड वाला होगा, उसके बाद फिर आपको ऑरेंज कलर दिखता है, फिर येलो दिखता है, फिर ग्रीन, फिर ब्लू, फिर इंडिगो, फिर वॉयलेट। ये बस एक याद करने का तरीका है विबग्योर को, राइट। तो हमेशा पहले रेड कलर दिखेगा, फिर ऑरेंज, फिर येलो, फिर ग्रीन, फिर ब्लू, फिर इंडिगो, फिर वॉयलेट, राइट। तो ये जो सेवन कलर्स होते हैं ना, ये सेवन कलर्स कैसे स्प्लिट होते हैं? तो जब बारिश होती है ना, बारिश के टाइम पर क्या होता है, हमारे एटमॉस्फेयर में कुछ रेन ड्रॉप्स रह जाती हैं, यानी कि पानी की कुछ बूंदें रह जाती हैं।
और जब इन बूंदों के अंदर से वाइट लाइट निकलती है तो वो सेवन कलर्स में स्प्लिट हो जाती है, राइट। और ये जो सेवन कलर्स में स्प्लिट होती है लाइट, इसी को कहा जाता है स्पेक्ट्रम ऑफ वाइट लाइट। और ये जो रेनबो होता है वो भी इसीलिए बनता है क्योंकि यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे उस वाइट लाइट का डिस्पर्जन हो गया, यानी कि वो डिस्पर्स हो गई, वो फैल गई सेवन कलर्स में, उसको बोलते हैं dispersion of white light, right. तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये चीज़ समझ आ गई होगी कि स्पेक्ट्रम ऑफ वाइट लाइट का मतलब क्या है और इसको न्यूटन ने अपने कलर डिस्क की हेल्प से समझाया था, राइट। इसके अलावा फ्रेंड्स ये जो सेवन कलर्स होते हैं ना, इन सेवन कलर के अंदर से तीन कलर ही ऐसे होते हैं, अगर आप उन तीन कलर्स को मिक्स कर दें तो आपको बाकी सारे जो कलर हैं वो आराम से मिल जाते हैं। अब वो कलर कौन से होते हैं, उनको प्राइमरी कलर कहा जाता है और वो कलर है रेड, ग्रीन और ब्लू, यानी इन्हीं के मिक्सचर से बाकी सारे कलर जो हैं वो बनते हैं, यानी रेड, इसके अलावा ग्रीन और ब्लू, यानी इन तीनों कलर के मिक्सचर से ही बाकी कलर जैसे कि इंडिगो, येलो, ऑरेंज, ये कलर बनते हैं, राइट। इसीलिए इन कलर्स को प्राइमरी कलर या फिर एडिटिव प्राइमरी कलर भी कहा जाता है, राइट। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये चैप्टर समझ आ गया होगा। अगर आपको इस चैप्टर को देखने के बाद, समझने के बाद कोई भी डाउट आता है तो आप अपने डाउट हमको डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज पर पूछ सकते हैं। जैसे कि आप अपने डाउट हमसे यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, आप हमें फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देंगे। इसके अलावा आप हमें Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं, हमारा Twitter हैंडल है at the rate CIVILSECTION। इसके अलावा आप हमें अपने डाउट मेल भी कर सकते हैं, हमारा ईमेल एड्रेस है civilsection2018@gmail.com। इसके अलावा आप अपने डाउट हमारी वेबसाइट पर भी पुट कर सकते हैं जिसका एड्रेस है www.civilsection.com। तो फ्रेंड्स अगर आपको लगता है कि हमें हमारे वीडियोस में कुछ इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है तो आप हमें सजेस्ट भी कर सकते हैं। आपके सजेशंस अगर हमें सही लगेंगे तो हम उन्हें अपने आने वाले वीडियोस में ज़रूर शामिल करेंगे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड थैंक यू।